मैंने आपसे दो सवाल किये थे क्या ये अपचारिक रूप से कॉंग्रेस पार्टी का भी स्चांड है कि हिंदुस्तान अब एक लोकतांत्रिक देश नहीं है और बी क्या राजस्तान और पंजाब में जहां आपकी सरकार है बहाँ पर भी अब लोकतंत्र है या नहीं छोटा सा जमा नहीं बिल्कुल है बहाँ पर लोकतंत्र और इसलिए बहाँ पर लोकतंत्र फ्रीली गवर्मेंट को क्रिटिसाइज करते हैं और उनको दिन दहारे पुलीस उठाने लेती है जैसा उत्तरप्रदेश और मध्यप्रदेश में होता है बिल्कुल लोगतंते वाँ पर मैं एक बात कहना चाहती हूँ लोगतंतर का ना होना क्या है लोगतंतर का ना होना है चुनी हुई सरकारों को गिराना लोगतंतर का ना होना होना है किसान की निर्मम मौतों के बाद भी सरकारों के मुँपर पट्टी बंदी रहना, मुँँ में दही जम जाना, ये होता है लोगतंत्र की हत्याव, और जिस देश में ये सब हो रहा है, जिस देश में साथ करोर किसान सड़क पे हैं, क्या वहाँ लोगतंत्र जीवत है, इस का प्रवक्ता हूं, जो पाटी अभी सत्ता में है, आप लूग कैलकुलेशन करके देखिये, मैंने कितने मिनिट या कितना सेकेंड बोला, और अभी आपने सुना कॉंग्रेस पाटी के प्रवक्ता को उस पाटी के जिस पाटी के नायक कह रहे हैं कि यह देश और लोकतंत्र कि देश नहीं रहा, आपने सुना, उन्होंने भी क्या क्या कहा, उन्होंने प्रदानमंत्री के लिए भी क्या कहा, वो आपने सुना, उन्होंने कहा कि सरकार के मुह में तो दही जमी हुई है, यह यह लोकतंत्र है, और इसके बावजूत कहना कि लोकतंत्र नहीं है, अंजन या डंडे मारो, मैं तो सुरिनमस्कार करके अपने फीट को और मजबूत कर लूँगा, कौक्रोच है मोदी जी, वाइरस है मोदी जी, भसमासूर है मोदी जी, ये सब कुछ कहने के बाद इनको लगता है, बोटी-बोटी काटेंगे, इनके एक लीडर है, जो कह रहे है जिनके प्रियंका जी के खास है, वो कह रहे थे कि हम बोटी-बोटी काटेंगे मोदी जी को, उसके बाद भी इनको लगता है कि इस देश में लोकतंत्र समाप्त हो गया, ये क्या चाहते है, लोकतंत्र बहाल कर दिया जाए तो ये हमारी गर्दन काटेंगे, मोदी जी को मार ही डाल हुआ है, जरा आनन्द शर्मा जी को बुलाइए ना, मनीश तीवारी जी को बुलाइए ना, जी 23 के सदस्यों को बुलाइए, गुलाम नभी आजाज जी को बुलाइए ना, वो बताएंगे गुलामी क्या होता है, वो बताएंगे आत्ममंथन आज किसकी अवश्यक्ता है, क कि जो लोक्तांत्रिक मुल्यों की मौत का जिक्र हो रहा है आपर, वहाँ पर पहुँचने की जरूरत है, क्या जो हां में हां मिलाए वो सब देश भात, चाहे वो कुछ भी कर रहा हो पीछे से, और जो एक भी आवाज उठा कर सवाल पूछ दे, ये सब देखो देश द्रोही हैं, दूसरे देश के पैसे लेते हैं, इसलिए देश के अंदर unrest cause कर रहे हैं, किसानों की समस्याओं को लेकर, ये कोशिश दिखी कि सब के सब खालिस्तानी है, किसान भी इसकी वज़े से बहुत आहत हुए, कई जगों पर ऐसा था, कि अब तो होगा, ये बचा लें बचाना है, तो सवाल उन लोकतांत्रिक मूल्यों की मौत का है? अंजना जी, अब मैं आपकी अनुमती हो, तो एक सवाल मैं आप से पूछनू, क्यूंकि चुंकि एक लोकतांत्रिक देश है, मैं आपके सवालों का जवाब दूँगा, आपकी अनुमती हो तो पूछूँगा, वरना नहीं पूछूँगा, धन्यवाद अंजना जी, अंजना जी, मैं जानना चाहता हूँ आप से, क्यूंकि आप देश की एक बहुत जानी-मानी एंकर है, क्या हिंदुस्तान अप एक लोकतांत्रिक देश नहीं रहा, आप इसका जवाब दीजिए, मैं जवाब आपके सारे प्रश्णों का दूँगा, सौफ इसदी लोकतांत्रिक देश है, लेकिन कई बार मुल्य डख मगाते हैं, मुल्यों पर बहस होनी चाहिए, मैं जवाब देता हूँ, अंजना जी आप मुझसे सवाल पूछिए, यहाँ पर कॉंग्रेस की प्रवक्ता, यहाँ किसी भी पार्टी की प्रवक्ता मुझसे सवाल पूछे, मैं जवाब दूँगा, मगर हम डिबेट कर रहे हैं, उस आर्टिकल को लेकर, जिस आर्टिकल के ओथर्स पाकिस्तानी हैं, जिस आर्टिकल के ओथर्स चाइनीज हैं, वो लोग जो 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 जोर्ज सोरोस की ओपन सुसाइटी फाउंडेशन से पैसा लेके हिंदुस्तान के नकसे में से हिंदुस्तान के मुकुट कश्मीर और जम्मू को गायब करके आर्टिकल लिखते हैं और हिंदुस्तान के सबसे बड़े चैनल में और हिंदुस्तान की मीडिया में Congress Party हमसे ये सवाल पूछे कि बताईए ये चाइनीज और ये पाकिस्तानी सही बोल रहे हैं या गलत बोल रहे हैं अंजना जी मैं refuse करता हूँ इस आर्टिकल को endorse करने से मैं refuse करता हूँ मैं इंकार करता हूँ कि जो ये चाइनीज और पाकिस्तानी कहेंगे मैं इसको कदाचित endorse नहीं करूंगा मरते मर जाएंगे हम बीजेपी के कारे करता आप हमें देशभक्त कहिए या ना कहिए जम्मू कश्मीर हमारा था है और रहेगा और मोदी जी ने जो काम किया है आर्टिकल 370 को हटा कर जिसके खिलाफ वीडेम ने भी और फीडेम हाउस ने लिखा है मैं सल्य जूट करूंगा मोदी जी को कि आर्टिकल 370 को हटाने की चूने की इन में से किसी की हिम्मत नहीं थी हाँ एक 56 इंच का लीडर था है और रहेगा जिसने आर्टिकल 370 को हटाया राम मंदिर बरना अगर आटोक्रेटिक है तो मैं आज महाशिवरात्री के दिन नमन करता हूं